हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कसकाय, कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने अपने चैनल पे जो कि है Unacademy CLAT। और आप सभी को ये बताते हुए मुझे अत्यंत खुशी भी हो रही है and at the same time थोड़ा सा डर भी लग रहा है क्योंकि एग्जामिनेशन को अब बचे हैं हमारे एक हफ्ते से भी कम का टाइम। एंड इस टाइम पीरियड पे बच्चों के जो बार-बार मैसेजेस आ रहे हैं, बार-बार सवाल आ रहे हैं कि सर क्या ये चीज़ हमें करनी चाहिए, क्या ये चीज़ हमें नहीं करनी चाहिए, क्या हमें मॉक्स पे अभी फोकस करना चाहिए, क्या मॉक्स के मार्क्स हमारे लिए अल्टीमेटली मायने रखने चाहिए। जी हाँ, इन सभी सवालों का जवाब आज आपको इस सेशन में मिलने वाला है। मेरा नाम है Aditya Rai और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का। बट आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश रहेगी कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्द से जल्द एक लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सकें। तो चलिए आज करते हैं शुरुआत इस सेशन की। और जैसा कि आप सबसे पहले देख पा रहे हैं कि हम डिस्कस करेंगे कुछ डूज को कि क्या चीज़ है जो की जानी चाहिए, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कुछ डोंट्स को, यानी क्या वो चीज़ें हैं जो आपको अभी इस समय नहीं करनी चाहिए। जी हाँ, जब हम डूज की बात करते हैं सर एंड मैम, तो यहाँ आप अपनी आंखों के सामने देख सकते हैं कि सबसे पहला सवाल जो आपके मन में है कि क्या हमें मॉक टेस्ट देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए। तो ऐसे सिनेरियो में मैं आपको कहूंगा कि दो प्रकार के बच्चे होंगे। एक वो जिन्होंने अभी तक मॉक टेस्ट जो हैं वो उतने ज़्यादा नहीं दिए थे, या रादर I should say जिन्होंने मॉक टेस्ट दिए ही नहीं हैं। Then I would say कि ये वो अप्रोप्रिएट टाइम है जब इन प्रकार के लोगों को अपना जो है मॉक टेस्ट देना चाहिए। टारगेट मॉक्स कितने होने चाहिए? I would say अगर आप 10 एटलीस्ट टच कर पा रहे हो that is more than enough, अगर आपने आज तक एक भी मॉक नहीं दिया है तो। हाउएवर, जो बच्चे ऑलरेडी मॉक दे चुके हैं, अगर आपने 35 से लेकर 40 मॉक्स अप्रॉक्सीमेटली दिए हैं, that is a good number. अब अगर आपकी प्रिपरेशन हो चुकी है, आपने रिवीजन कर चुके हैं, तो I would suggest कि हाँ, आप अभी भी मॉक्स दे सकते हैं। बट हमेशा याद रखिएगा कि मॉक टेस्ट जो है इनका उद्देश्य क्या होता है। तो अगर हम इंपॉर्टेंस ऑफ मॉक्स की बात करें तो सबसे पहले ये आपको हेल्प करेंगे असेस करने में कि क्या आपके जो सब्जेक्ट मैटर का नॉलेज है अभी उसमें किसी प्रकार की कमी तो नहीं रह गई है। अगर रह गई है तो आपको रिवर्स इंजीनियरिंग करते हुए वापस से जाना है और उन चीजों को पढ़ना है जिन चीजों के सवाल आपके अभी गलत हो रहे हैं। साथ ही साथ मॉक्स आपको जो है आपकी वीकनेस आइडेंटिफाई करने में मदद करते हैं। तो अगर अभी भी कुछ कमी रह जाती है, अगर अभी भी ऐसी कुछ सिनेरियो है जहां पर कुछ सब्जेक्ट मैटर जो है वो हमारा थोड़ा सा ऑन अ लोअर एंड है, तो उसको जो है पुल अप करने का समय आपके पास अभी भी है। जी हाँ, इसके अलावा ये आपकी प्रोग्रेस को टेस्ट करने में मदद करेगा। बट कुछ चीज़ जो है वो ये है कि बच्चे ये समझ नहीं पाते हैं कि मॉक टेस्ट का मतलब ये नहीं है कि आपने अगर मॉक टेस्ट दिया उसमें अच्छे नंबर आए मतलब आपका CLAT में अच्छा स्कोर आएगा, अगर अच्छे नंबर नहीं आए मतलब आपका CLAT में अच्छा स्कोर नहीं आएगा। ऐसा बिल्कुल भी मत समझिएगा, क्योंकि जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हो it is not only a means of testing, ये केवल और केवल टेस्ट करने के लिए नहीं होता है, but rather it is also a means of learning. ये लर्निंग का भी बहुत बड़ा यहाँ पर एम जो है वो फुलफिल करता है। एंड व्हेन आई से कि ये लर्निंग का एम फुलफिल करता है, कहने का मतलब अगर आप मॉक दे रहे हैं, अगर आपको लगता है उसमें कुछ ऐसा सब्जेक्ट मैटर है जो मुझसे नहीं बन रहा है, कोई ऐसा टॉपिक है करंट अफेयर्स का जो आपने नहीं पढ़ा है, देन वहाँ डिसहार्टन होने की जरूरत नहीं है, बल्कि खुश होना है, अपने, अपने, अ, पीठ को जो है आपको थपथपाना है और ये कहना है कि इट इज सो गुड कि आपने जो डी डे है उससे पहले इस चीज को आइडेंटिफाई कर लिया और अब उस टॉपिक को आपको थरली जो है वो दोबारा पढ़ना है। तो एक तरीके से मॉक्स जो हैं वो आपको मोटिवेट भी करेंगे, क्योंकि ये आपको एहसास दिलाएँगे कि आपके जितनी भी मेहनत है वो किस तरीके से फ्रूटफुल हो रही है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर इन डेप्थ मैं नहीं जाना चाहूँगा, बट अब जो अगला हमारा डू होगा वो होगा ये। यस, डूज की लिस्ट में जो सेकंड टॉपिक आता है वो है क्वांट। आई नो जितना भी हम इसको क्यूटी बोल रहे हैं ये उतना ज्यादा क्यूट हमें जीवन में नजर नहीं आता है। ना जाने कितने बच्चे होंगे जिनके लिए ये क्यूट नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा नाइटमेयर की तरह काम आता है। तो चूँकि आपके लिए नाइटमेयर की तरह काम आता है इसीलिए आप इसको छोड़ देते हैं। बट मेरा आपसे यहाँ पर सजेशन होगा कि अगर आप क्वांट में अभी भी थोड़ा बहुत भी पीछे हैं तो प्लीज इस सब्जेक्ट मैटर पे अपनी पकड़ बनाने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर आपने let suppose average, percentage, ratio proportion और SICI, simple interest, compound interest and last one is profit and loss, अगर आपने इन चीजों को एटलीस्ट कर लिया then trust me most of it will be done. इसके बियॉन्ड आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है at this point of time. अगर आप जीरो पे भी खड़े हैं, आई वुड सजेस्ट जल्द से जल्द इन टॉपिक्स को खत्म करने की कोशिश करें and please P Y Qs, previous year questions को देखें, तो उससे आपको आइडिया लगेगा as to what are those things जो कि एग्जामिनेशन में पूछी जाती हैं और किन तरीकों से वो पूछी जाती है। बिकॉज अगर आप क्वांट को छोड़कर जा रहे हो तो समझिए आप ऑटोमेटिकली 5 से 6 नंबर पीछे हो जाओगे लिस्ट में। And this is something which I would never suggest anybody to do, क्योंकि अभी हमारे पास समय है। यस, यहाँ से भी आपके पास पाँच दिन का समय है। आप अगर हर दिन एक से दो टॉपिक भी कर लेते हो सर, आप इस पोजीशन में होगे जहाँ पर आप पाँच से छह क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व कर पाओगे। एंड अगर ये पाँच से छह क्वेश्चंस आप सॉल्व कर लेते हो, you are already in the race, तब आप कंपीट कर पा रहे हो, बिकॉज एक एक नंबर पे आपको पता है सौ डेढ़ सौ बच्चे जो है वो ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो हम नहीं चाहेंगे आप उनमें से हो जहाँ पर एग्जाम देने के बाद आपके मन में एंजाइटी जो है वो बनी रहे कि क्या मेरा होगा या नहीं होगा, अगर नहीं होगा तो कौन से कॉलेजेस हैं वो जाना चाहिए। ये सब चीज़ आपको सोचनी ही ना पड़े, इसीलिए अपने जो एफर्ट्स आपने लगाए हैं उनको आप प्लीज़ क्वांट में भी लगाइएगा, because I am pretty much sure कि अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रखी है और अगर आप क्वांट में भी उतना ही अच्छा कर लेते हैं, then nobody can stop you from cracking this examination. इसके बाद जो अगला हमारा डूज की कैटेगरी में आता है स्टेप, वो है P Y Qs. Yes, P Y Qs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं आपके किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में। ऐसा समझिए कि आपको एक घने जंगल में छोड़ दिया जाए और उस घने जंगल में जहां पर छोड़ा गया है पूरा का पूरा अंधेरा है रात का, और अब आपको नहीं पता है कहाँ जाना है, मैप क्या है, ये कुछ भी नहीं है आपके हाथों में। तब जो है आपका सिलेबस आपके लिए मशाल की तरह काम करता है, पीवाईक्यूज आपके लिए मैप की तरह काम करते हैं, जिसकी मदद से आप उस घने जंगल से बाहर निकल सकते हैं। इसलिए हमेशा सिलेबस और पीवाईक्यूज को जो है आपको करना आवश्यक होता है। एंड तभी मैं कहता हूं कि ये जो पीवाईक्यू है, आप ये समझ सकते हो that you are listening directly from the lion's mouth, यानी कि आपको डायरेक्टली ये पता चल रहा है कि जो कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज पेपर बनाते हैं आखिर वो पेपर कैसा बनाएंगे। तो इसीलिए आप पहले से ही इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड रह सकते हो, राइट। चलिए, तो आपको मैं ये सजेस्ट करूंगा एटलीस्ट 2020 के बाद से जितने भी हमारे पीवाईक्यूज हैं उनको आप सॉल्व करें, 2021 का, 2020 का, 2021 का, 2 का एंड 3 का। ये चारों साल के पीवाईक्यूज आपको सॉल्व करने हैं, क्योंकि ये आपकी एग्जैक्टली एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाई जो है वो करवा सकते हैं। इसके अलावा yes, this is something which I want everybody of you to work upon, that is developing a mindset for the examination. जब आप एग्जामिनेशन दोगे ऐसी बहुत सारी चीजें होंगी जो आपको एग्जाम में नहीं बनेंगी, बच्चे उसको छोड़ के आ जाएंगे। ऐसा मत करिएगा। आपको जो चीज करनी है वो है intelligent guessing. Yes, I am not saying कि आपको रैंडम फ्लूक्स मारने हैं, ऐसा नहीं करना है जय माता दी लेट्स रॉक और जो भी आंसर आया उस पर आपने लगा दिया, ऐसा नहीं करना है। बट रादर आपको क्या करना है कि आपने जितना भी नॉलेज अभी तक गेन कर रखा है आपने अगर डेडिकेटेड तरीके से पढ़ाई करी है, बाय that we mean कि आपने एटलीस्ट उस पर्टिकुलर जोन में आप एंटर किए हो जिन जोन्स में आपको प्रिपरेशन करनी होती है। तो अब आपको करना क्या है? सर कुछ भी नहीं, हमने सिर्फ और सिर्फ क्या करना है कि इन सभी नॉलेजेस को जितना हमने लाइफ लॉन्ग में इकट्ठा किया है उसको इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने में अप्लाई करना है। A lot of time it will happen कि आपने जो ये क्वेश्चन देखा है वो आपने रिसेंटली नहीं पढ़ा होगा, बट कहीं ना कहीं उस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ ना कुछ आपने जरूर पढ़ा होगा जिसकी मदद से आप एलिमिनेट कर सकते हो। तो कोशिश करें कि आप क्वेश्चंस में एलिमिनेशन टेक्निक्स का उपयोग कर सकें। कोशिश करें कि आप हर एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को एक बार में कंसिडर करें। कहने का मतलब one question at a time, one problem at a time. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप बहुत सारी प्रॉब्लम्स को एक साथ जो है टैकल कर रहे हो। पिछले क्वेश्चन में अगर कुछ चीज़ गलत हो गई तो आप उसका बोझ लेके अगले क्वेश्चन में जा रहे हो, नहीं चाहिए। अगर पिछले क्वेश्चन में कुछ गलत हुआ है, let it be. Next question is your new thing in hand and उस चीज को जो है आपको उस हिसाब से ही प्रिपेयर करना है। ठीक है, I hope I am clear with this. अब बढ़ते हैं आगे। Sir this is something very important. बच्चे इस समय mental as well as physical health जो है वो आपको अपनी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। ये वो समय है जहां पर I would suggest कि पढ़ पढ़ के अगर आपका ब्रेन जो है वो थोड़ा सा टायर्ड हो जाता है तो आप बाहर निकलिए, आप थोड़ा सा वॉक करके आइए, आप अगर जिम जाते हैं, योगा करते हैं, जो भी करते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टिंग एक्सरसाइज नहीं करना है। आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसी एक्सरसाइज करना है जो आपके फिजिकल और मेंटल हेल्थ को जो है वो स्ट्रांग रखे। ठीक है, तो ये प्लीज इंश्योर करिएगा। इसके अलावा the very important thing is having a self belief. जी हाँ, you should have a self belief, you should develop that particular personality of yours जहां पर आपको पता है कि आप काबिल हैं। जी हाँ, जितनी भी आपने तैयारी करी है, जितने भी क्लासेस आपने करी हैं, जितने भी मॉक्स आपने दिए हैं, जितने भी रिविजन्स आपने किए हैं, जितने भी सेक्रीफाइसेस आपने किए हैं, उन सभी का फाइनली अब रिजल्ट आने वाला है। इसीलिए have faith in yourself, have faith in your hard work, have faith in whatever you have done till now, because these are the things जो आपको अल्टीमेटली आपके एग्जामिनेशन को क्रैक करने में मदद करेगी। इसके अलावा अब आते हैं जी डोंट्स पे। ये वो चीजें हैं खास तौर पे उन बच्चों के लिए जो बहुत ज्यादा एंक्शियस होते हैं इस टाइम पीरियड पे। डोंट्स में सबसे पहली कैटेगरी जो आती है वो आती है जहां पर आप मॉक्स के स्कोर से डिसाइड कर रहे होते हो कि क्या मेरा CLAT का एग्जामिनेशन होगा या नहीं। अगर आपका स्कोर गया अच्छा गया, अगर सॉरी आपका मॉक अच्छा गया और स्कोर अच्छा आया तो आपका मूड एलिवेटेड रहता है, तो आप बहुत अच्छे से पढ़ने के लिए तैयार रहते हो। वेर एज अगर आपका मूड, अ, खराब, अ, स्कोर खराब आया तो आपका मूड खराब हो जाता है। तो क्या इन चीज़ों का आपके एग्जामिनेशन से कोई कनेक्शन है?
ऑनेस्टली बिल्कुल भी नहीं। अगर हम बात करते हैं वर्ल्ड कप 2023 की, सर आप जाकर देखिए प्रैक्टिस sessions में विराट कोहली हो या शुभमन गिल हो या रोहित शर्मा हो या पूरी की पूरी हमारी टीम हो, बहुत हार्ड वर्क किया था। But despite of that, despite of that हम वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए। So it is not only about कि आप अपने प्रैक्टिस sessions में क्या कर रहे हो। डेफिनेटली प्रैक्टिस sessions आपको मदद करते हैं जहां पर आप अपना माइंडसेट डेवलप कर रहे हो, जहां पर आप अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग कर रहे हो, but ultimately the D day counts. जो भी डिसाइड होगा वो उस दिन डिसाइड होगा जिस दिन आप एग्जामिनेशन के लिए बैठोगे CLAT के, that is the third of December. Third of December के पहले आपको बिल्कुल भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, because जो भी होगा it will aid in your examination का प्रिपरेशन। अगर आपका स्कोर खराब आ रहा है, you should analyse as to what is the reason जिसकी वजह से जो है स्कोर खराब आया। Then उसको आप एनालाइज करने के बाद स्ट्रॉन्गर पॉइंट अपना बनाइए कि अगर कोई क्वेश्चन आज खराब हुआ है, ये लाइफ में कभी खराब नहीं होना चाहिए। That should be your approach. उसकी मदद से आप अपने एग्जामिनेशन में अच्छा कर पाएंगे। इसके अलावा यस, दिस इज समथिंग जो इस समय मैंने बहुत ज़्यादा बच्चों को करते हुए देखा है। सर हम तो केवल चार घंटे ही पढ़ते हैं, लेकिन वो व्यक्ति जो है मेरा दोस्त वो तो आठ से बारह घंटे पढ़ रहा है। सर हम तो केवल आठ घंटे पढ़ रहे हैं, वो तो अठारह घंटे पढ़ रहा है। सर हम तो आ, यहाँ पर पंद्रह घंटे पढ़ते हैं, वो तो ट्वेंटी फोर में से थर्टी सिक्स आवर्स पढ़ रहा है। मत करो ये, स्टॉप कंपेयरिंग, because comparison नहीं करना है यहाँ पर। आपकी फाइट केवल उस व्यक्ति से नहीं है जो अठारह घंटे पढ़ रहा है, आपकी फाइट ओवरऑल जो एग्जाम का डिमांड है उसको फुलफिल करने की है। अब वो चाहे चार घंटे करने से आए, चाहे अठारह घंटे करने से आए, चाहे बाईस घंटे करने से आए, चाहे वो चौबीस में से छत्तीस घंटे करने से आए, वो हमारे लिए मायने नहीं रखता है। हमको ये पता होना चाहिए कि हमें इस एग्जाम को निकालने के लिए क्या-क्या चीजें करनी है, क्या हमारी पोजीशन ऐसी है कि हमने इन चीज़ों को एड्रेस किया है, अगर हाँ तो अब आगे हमें किस तरीके से इसके लिए अप्रोच करना चाहिए, कितने आवर्स देने चाहिए। That should be customized as per individuals need. That is not something जो आपको डिस्कस करना है। सर मैं तो पूरे पूरे दिन पढ़ता हूँ, वो तो पूरी पूरी रात पढ़ रहा है, तो रात में पढ़ने वाले को ज़्यादा शांति है, क्या वो एग्जाम निकाल लेगा? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। टिल the time आप अचीव कर पा रहे हो the goals that you have set for your preference, उस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा, क्योंकि no two people have the same journey, हर किसी की जर्नी अलग है, तो आप उसकी जर्नी से अपने आप को कंपेयर मत करिए। नेक्स्ट डोंट्स में जो आता है वो ये है, जो मुझे हर एक क्लासरूम में जितनी भी लाइव क्लासेस मैं अभी ले रहा हूँ, चाहे यूट्यूब पे चाहे स्पेशल पे, बच्चे यही कह रहे हैं, सर अगर हम चाहते हैं बैंगलोर जाना तो हमारा स्कोर कितना होना चाहिए, सर अगर हम एनएलयू भोपाल जाना चाहते हैं उसमें हमारा कितना स्कोर होना चाहिए, सर जोधपुर के लिए हमारा स्कोर कितना होना चाहिए। Sir and ma'am, this is not the time to think about all of this.
जो अभी समय है वो ये है कि मैं CLAT एग्जामिनेशन में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर ला सकूँ ताकि मैं जो है best of the best university के अंदर जाकर बैठ सकूँ। That should be the approach. आप चार दिन पहले ये नहीं सोचोगे कि अगर वर्ल्ड कप नहीं मिल रहा है तो क्या वर्ल्ड कप को एक बार हाथ लगाने हमको मिल जाएगा, क्या हमको एक बार फोटो खिंचवाने मिल जाएगा। This is not something which should be in your in your head. Rather you should always target to achieve the best. तो यहाँ पर हमारा उद्देश्य ये है कि हम अपने हिसाब से जितना भी बेस्ट कर सकते हैं, जो भी हम बेस्ट एफर्ट डाल सकते हैं, वो हमें यहाँ पर डालना है। एंड इन सभी थॉट्स को आपको बिल्कुल इराडिकेट कर देना है। ये सब थॉट्स हम हमारे लिए अभी इंपॉर्टेंट है नहीं, हम काउंसलिंग के टाइम बात करेंगे, अभी इन चीजों की रिक्वायरमेंट हमें नहीं है। Next is please don't spend too much time on social media. अभी आपको बिल्कुल अपने फ़ोन से साइड हो जाना है, कोई मीम्स नहीं चाहिए, कोई टेलीग्राम नहीं चाहिए, कोई इंस्टाग्राम नहीं चाहिए, कोई फेसबुक नहीं चाहिए, कोई यूट्यूब नहीं चाहिए, नहीं चाहिए until and unless it is your very important class, until and unless it is very important notification which which requires your attention. Otherwise आपको किसी भी चीज़ को यहाँ पर ध्यान में नहीं रखना है। इसके अलावा यस, ये वो टाइम है जहां पर बच्चे जो है बहुत ज़्यादा भटकते हैं, मल्टीपल सोर्सेस की तरफ भाग रहे होते हैं, यहाँ से भी न्यूज़ कवर कर लें, यहाँ से भी कर लें, यहाँ से भी कर लें, यहाँ से भी कर लें, ये मैगजीन भी पढ़ लें, वो मैगजीन भी पढ़ लें। ऐसा मत करिएगा। रादर आपको स्ट्रीमलाइन तरीके से एक सोर्स को पकड़ो और उस सोर्स के मल्टीपल रिविजन्स करो, बिकॉज एग्जामिनेशन वांट्स यू कि आप जो है मल्टीपल रिविजन्स करके जो है अपने एग्जामिनेशन को क्लियर करें। ठीक है जी। इसी के साथ साथ एक लास्ट सजेशन होगा, प्लीज बर्थडे पार्टीज, वेडिंग्स कुछ भी हो इग्नोर करना। अभी जंक फूड मत खाना, बाहर की चीज़ें मत खाना, थोड़े समय के लिए पानी पूरी को भूल जाना। जितने भी लोग हैं जिनको नूडल्स, सुशी वगैरह वगैरह जो सारी चीज़ें खाने का मन करता है, अभी मत करना, बिकॉज अभी आपको केवल और केवल हेल्दी डाइट, हेल्दी माइंडसेट ये लेकर एग्जामिनेशन के अंदर जाना है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि नेक्स्ट कमिंग वन वीक आप अपना ख्याल रख रहे हो। जी हाँ, जिसे कहते हैं ना अपना ख्याल रखना, तो वही चीज़ आपको यहाँ करनी है। बिकॉज आप अगर बीमार पड़े, आपकी अगर तबीयत खराब हुई, आपका माइंडसेट सेट खराब हुआ, ट्रस्ट मी पूरे एक दो साल की मेहनत जो आपने कर रखी है वो यहाँ वेस्ट जा सकती है। एंड आई डोंट थिंक कि आप उस चीज़ को यहाँ पर जो है दाव पे लगाओगे जस्ट बिकॉज ऑफ कुछ क्षणिक चीज़ें जैसे कि पानीपुरी, शादी, बर्थडे पार्टीज। हम बाद में चले जाएंगे, बाद में मिलेंगे, अभी हमें जो है एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है। साथ ही साथ last but not the least, sir and ma'am, family and friends and उनकी अगर किसी प्रकार की नेगेटिव वाइब्स हैं उससे दूर रहिए। अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो आपसे कह सक कह रहा है कि आपसे ये नहीं होगा, प्लीज़ उससे दूर रहो। ये सब नेगेटिविटी हमको अभी नहीं चाहिए। Don't spend too much time with your friends and family. आप उनके साथ बाकायदा बैठिएगा। जिस दिन आपका एग्जामिनेशन हो जाए उसके बाद पूरे 24 आवर्स आप फैमिली के साथ बैठना, 24 आवर्स आप फ्रेंड्स के साथ रहना।
अभी नहीं। अभी it is not the time of isolation but it is the time of solitude. अगर आप सॉलिट्यूड में रहते हो, अगर आप एकांतवाद को अपनी ताकत बनाते हो, nobody can stop you from cracking the examination. And yes, you are the king, you are the queen. And अगर आप नहीं तो कौन? आप नहीं करोगे तो कौन करेगा यार? आपने इतनी मेहनत करी है, आपने इतना समय दिया है, आपने इतने मॉक्स लिखे हैं, आपने कितने सेक्रीफाइसेस किए हैं। So it is definitely you जो इस चीज को क्रैक कर सकता है। अभी भी अगर कुछ चीजें रहती हैं जो कि आपको लगता है कि करना आवश्यक है, कर लो, बिकॉज आप किंग हो, आप क्वीन हो, आपको कोई नहीं रोक सकता उस जगह जाने से जहां आप जाना चाहते हो, because that is what you have thought about, right? चलिए इसी के साथ आज का सेशन करेंगे समाप्त। बट आगे बढ़ने से पहले उन सभी बच्चों के लिए जो कि हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं फुल फ्लेजेडली CLAT एग्जामिनेशन और बाकी लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशंस की तैयारी के लिए, तो Unacademy आपके लिए ऑफर लेकर आया है जहां पर iconic as well as plus subscriptions, जी हाँ, iconic as well as plus subscriptions पे आपको जो है थर्टी परसेंट का डिस्काउंट और साथ ही साथ वन मंथ का फ्री एक्सटेंशन भी देखने को मिल रहा है। करना क्या है सर, यहां पर आपको कोड दिया गया है अनलॉक ट्वेंटी, इस कोड का आप यूज करें and you will get to see the maximum discount. इसके अलावा वो सारे बच्चे जो इलेवेंथ क्लास में हैं एंड जिन्होंने टारगेट कर रखा है कि उनको CLAT ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव देना है, उन सभी के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। Unacademy आपके लिए नॉलेज कार्निवल लेकर आया है, जिसके अंतर्गत अगर आप CLAT यूजी 2025 की तैयारी कर रहे हो और 12 मंथ्स का CLAT का प्लस या आइकॉनिक Subscription लेते हो तो आपको 4 मंथ्स का सीबीएसई का क्लास इलेवेंथ का plus and iconic subscription free of cost देखने को मिलेगा। एंड इसके लिए करना क्या है सर, एक कोड का यूज आपको करना पड़ेगा, that is the bar five being Aditya Rai army five. जैसे ही आप बार फाइव का कोड का यूज करेंगे you will get to see the maximum discount. इसके अलावा सर CLAT 2024 रैंकर्स रिवॉर्ड जो है यहाँ पर आपको करवाया जा रहा है, जहां पर आपको एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स जीतने का मौका मिलेगा। आप इस क्यूआर कोड में अपने आप को रजिस्टर करिए एंड अगर आप रैंक वन से रैंक टेन तक लेकर आते हैं तो जितनी भी फी आपने पे, पे करी है उसका टेन टाइम्स आपको अप्रॉक्सीमेटली मिलेगा, जो कि होगा थ्री लैक्स तक का रिवॉर्ड। अगर आप इलेवन से फिफ्टी तक का यहाँ पर रैंक लेकर आते हैं तो थ्री टाइम्स तक आपकी फी का आपको एज अ रिवॉर्ड दिया जाएगा, यानी कि वन लाख रुपी तक का अवार्ड। फिफ्टी वन से लेकर अगर आप हंड्रेड रैंक तक लाते हैं तो 0.5 लैक्स का रिवॉर्ड आपको दिया जाएगा। और इसके अलावा फिर हर बच्चे को अगर 100 से ऊपर आपका रैंक है तो अमेजॉन के वाउचर्स दिए जाएंगे Unacademy के द्वारा। ठीक है, तो आपके लिए Unacademy तैयार खड़ा है, जहां पर आपको best of the best reward देने के लिए, आपको मालाओं से स्वागत करने के लिए Unacademy है। द ओनली थिंग इज, अभी आप सब कुछ भुलाकर अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करें, अपने आप को इसमें रजिस्टर कर लें, ताकि जैसे ही आपका अच्छा रैंक आता है आपको यहाँ पर रिवॉर्ड दिया जाएगा। इसके अलावा उन सभी बच्चों के लिए जो कि 2025 की तैयारी कर रहे हैं, sir CLAT, MHCET, AILET, SLAT, LSAT, इन सभी एग्जामिनेशंस के लिए 2025 के एस लीगल बैच जो है वो ऑलरेडी शुरू हो चुका है। करना कुछ नहीं है, आपको जाना है और BAR5 कोड का यूज करना है। इसी के साथ अब आपसे लेना चाहेंगे विदा। Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।